जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से I S P C S path में। तो दोस्तों हम UPPCS की प्रीवियस ईयर की सीरीज़ को कर रहे हैं, ठीक है। तो इसी प्रीवियस ईयर सीरीज़ के दौरान हम आज दो हज़ार इक्कीस का जो प्रीवियस ईयर है उसको करने जा रहे हैं। इससे पूर्व भी दो हज़ार इक्कीस के प्रीवियस ईयर से संबंधित दो वीडियो आ चुके हैं, ठीक है, जिसमें हमने सत्तर क्वेश्चनों को बड़े ही डिटेल के साथ कवर किया है। आज इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर इकहत्तर से लेकर क्वेश्चन नंबर सौ तक को बड़े ही डिटेल और विद एक्सप्लेनेशन के साथ समझेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका समय बर्बाद किए हुए हम आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन में आगे की ओर बढ़ने से पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं कि हमने UPPCS के दो हज़ार तेईस और दो हज़ार बाईस के क्वेश्चनों का डिटेल एनालिसिस इसी चैनल पर किया हुआ है। यदि आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो आप हमारे चैनल पर जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। उसकी एक UPPCS की एक अलग ही प्लेलिस्ट बनी हुई है जिसमें हम दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार तेईस तक के जो प्रीवियस ईयर के एग्जाम हो चुके हैं, जो UPPCS के एग्जाम हो चुके हैं, उनका डिटेल एनालिसिस कर रहे हैं। तो उस प्लेलिस्ट में आपको सभी वीडियो मिल जाएंगी, ठीक है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि जो भी नई वीडियो UPPCS से संबंधित आ रही है तो वो आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके, ठीक है। क्योंकि जितना आप प्रीवियस ईयर को बेस बनाएंगे अपनी तैयारी के दौरान, उतना ही आपके एग्जाम में सक्सेस होने की संभावना बढ़ जाती है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, शीर्षक मुद्रास्फीति टोकरी में सभी वस्तुओं के मूल्य में परिवर्तन को संदर्भित करती है। शीर्षक मुद्रास्फीति का मापन किस आधार पर किया जाता है? शीर्षक मुद्रास्फीति को ही इंग्लिश में हम क्या कहते हैं? हेडलाइन इन्फ्लेशन कहते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं इसके ऑप्शन को कि इसका मापन किस आधार पर किया जा रहा है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी हो जाएगा, क्योंकि कंबाइंड कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बेस पे इसका मापन किया जाता है, यानी कि सामूहिक उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर। शीर्षक मुद्रास्फीति यानी कि जो शीर्षक मुद्रास्फीति टोकरी है उसमें सभी वस्तुओं के मूल्य में परिवर्तन को संदर्भित करती है। जो शीर्षक यानी कि हेडलाइन इन्फ्लेशन जो टोकरी है उसमें सभी वस्तुओं के मूल्य में परिवर्तन को वह संदर्भित करती है। शीर्षक मुद्रास्फीति का जो मापन है वह सामूहिक उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर किया जा रहा है। वहीं उपभोक्ता मूल्य सूचकांक यानी कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, ठीक है, इसमें चयनित वस्तुओं और सेवाओं के खुदरा मूल्य के स्तर में समय के साथ बदलाव को यह मापता है। जो सी पी आई है हमारा वह चयनित वस्तुओं और सेवाओं के खुदरा मूल्यों के स्तर में समय के साथ बदलाव को मापता है, जिस पर एक परिभाषित समूह के उपभोक्ता अपनी आय खर्च करते हैं। सी पी आई का जो बेस ईयर है यानी कि आधार वर्ष है वह क्या है? दो हज़ार बारह है। अब आगे आपको थोक मूल्य सूचकांक को भी याद रखना है, ठीक है। जो थोक मूल्य सूचकांक है यानी कि होल प्राइस इंडेक्स भारत में सर्वाधिक इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। और यह भी क्या है, एक मुद्रास्फीति संकेतक है। इसमें घरेलू बाजार में थोक बिक्री के पहले चिन्हित किए जाने वाले सभी लेन देन शामिल होते हैं। इसका जो बेस ईयर है कितना है, तो वह दो हज़ार ग्यारह बारह।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जो हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है वह कहता है कि पूंजी निर्माण के संदर्भ में कौन सा कथन यहाँ पर सही है। स्टेटमेंट फर्स्ट कहता है कि पूंजी निर्माण की प्रक्रिया बचतों और वित्तीय संस्थाओं की प्रभाविकता पर निर्भर करती है। सेकंड स्टेटमेंट कहता है कि निवेश जो है वह पूंजी निर्माण के लिए एक अनिवार्य कारक है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वह होगा ऑप्शन सी, क्योंकि दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही हो जाती हैं। पूंजी निर्माण की जो प्रक्रिया है, ठीक है, पूंजी निर्माण की जो प्रक्रिया है उसमें बचतों और वित्तीय संस्थाओं की प्रभाविकता पर यह निर्भर करती है और निवेश जो है वह पूंजी निर्माण के लिए एक अनिवार्य कारक है। यानी कि जब तक इन्वेस्टमेंट लोग नहीं करेंगे, पैसा ही नहीं लगाएंगे, तो कैपिटल फॉर्मेशन कैसे होगा, यानी कि पूंजी का निर्माण कैसे होगा। देखिए पैसे से ही पैसे का निर्माण होता है, तो इसीलिए जो यदि निवेश किया जाएगा तो उसी से कैपिटल फॉर्मेशन होगा। यानी कि पूंजी निर्माण के लिए क्या हो जाता है, एक अनिवार्य कारक निवेश। निवेश पैसा ज्यादा जरूरी है यहाँ पे कैपिटल फॉर्मेशन के लिए। जब बचत यानी कि सेविंग का प्रयोग उत्पादन हेतु निवेश के रूप में हो तब भी पूंजी का निर्माण होता है। लाइक किसी ने सेविंग कर ली, ठीक है, उसका प्रयोग उसने किस में किया, प्रोडक्शन के लिए कर लिया, ठीक है, प्रोडक्शन में इन्वेस्ट कर दिया, तो उससे भी हमारा क्या होता है, कैपिटल फॉर्मेशन होता है, उससे भी पैसे का निर्माण होता है। क्योंकि पूंजी का जो क्योंकि पूंजी अगर किसी उत्पादन में लगाएगा तो वह जब उस उत्पाद को बेचेगा तो जितनी पूंजी उसने उस उत्पाद को बनाने में लगाई है उससे अधिक दाम पर उसे बेचेगा मार्केट में, ठीक है। तो जब अधिक दाम पर बेचेगा तो वह अधिक दाम से क्या ही होगा, क्या होगा, पूंजी का निर्माण होगा और अतिरिक्त पूंजी का निर्माण होगा। आइए देखते हैं आगे। पूंजी निर्माण एक लेखा अवधि, पूंजी निर्माण जो है वह एक लेखा अवधि के दौरान अचल पूंजी निवेश यानी कि जो चल नहीं सकती, ठीक है, और पूंजी स्कंद के मूल्य में हुई वृद्धि के बराबर होती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर जो हमारा सेवेंटी थ्री है, आइए देखते हैं इसके बारे में। क्वेश्चन नंबर जो सेवेंटी थ्री कहता है वह कहता है नीचे दो कथन दिए गए हैं, ठीक है, जिसमें से एक को अभिकथन कहा गया, दूसरे को कारण कहा गया। अभिकथन में कहा गया है कि सरकार को जो अवरुद्ध मुद्रास्फीति है, ठीक है, उससे निपटने के लिए कठिन समय का सामना करना पड़ता है, सही बात है। कारण में कहा गया है कि यह स्थिति अर्थव्यवस्था में आपूर्ति यानी कि सप्लाई में अड़चन तथा अक्षम वितरण यानी डिस्ट्रीब्यूशन सही ना होना जैसे अभावों के कारण ही होता है। नीचे दिए गए कूट से राइट आंसर का चयन करना है, तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा वह होगा ऑप्शन ए, ठीक है। दोनों स्टेटमेंट यहाँ सही हो जाती हैं और जो कारण है वह अभिकथन की सही व्याख्या भी करता है। सरकार को अवरुद्ध मुद्रास्फीति से निपटने के लिए कठिन समय का सामना करना पड़ता है, ठीक है। इसका कारण अर्थव्यवस्था में आपूर्ति अड़चन यानी कि जो सप्लाई है उसके मार्ग में बाधा आ जाना, ठीक है, और अक्षम वितरण यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन सही ना होना, ठीक है। क्या रीजन होता है इकोनॉमी में आपूर्ति अड़चन तथा अक्षम वितरण? जब पूर्ति एकाएक कम हो जाती है, जब मांग में डिमांड जो सप्लाई है एकाएक कम हो जाती है और डिमांड जो है यानी कि मांग उसी स्तर पर बनी रहती, तो इसी स्थिति को अवरुद्ध मुद्रास्फीति कहते हैं। मान लो कि कि मार्केट में जब किसी वस्तु, कोई वस्तु मान लो लाइक सेब है, ठीक है, सेब की जो सप्लाई है मार्केट में सेब आना बंद हो जाता है, लेकिन लोग डिमांड कर रहे हैं कि हमें सेब चाहिए सेब चाहिए, तो वहां पे जो मुद्रास्फीति बनेगी, क्योंकि जिन लोगों के पास क्या करना होता है उस टाइम सेब होगा होगा तो कम मात्रा में, तो लोग उसे दाम बढ़ा के बेचेंगे, अतिरिक्त दाम में बेचेंगे, क्योंकि डिमांड वैसी बनी हुई है और सप्लाई उस वस्तु की कम है। तो इसी जो यहाँ पे जो इन्फ्लेशन जो बढ़ेगी उसे ही हम क्या कहेंगे, उसे कहेंगे हम अवरुद्ध मुद्रास्फीति। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर जो हमारा चौहत्तर है वह कहता है कि सेंसेक्स बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का प्रचलित सूचकांक है, ठीक है, बी एस ई में सूचीबद्ध कितनी ब्लू चिप कंपनियों से इसका मापन होता है? तो ऑप्शन बी is right, तीस कंपनियों से इसका मापन होता है। सेंसेक्स की हम बात करें तो यह बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का ही प्रचलित सूचकांक है। यह विभिन्न क्षेत्रों की अग्रणी ब्लू चिप कंपनियों के तीस समता अंशों पर आधारित सूचकांक है, ठीक है। सेंसेक्स कब आरंभ किया गया था? तो उन्नीस सौ छियासी में इसका आरंभ किया गया था। ब्लू चिप कंपनी ऐसी कंपनियों को कहा जाता है जिनका शेयर बाजार में लगातार मजबूत प्रदर्शन का रिकॉर्ड कर रहा है। ब्लू चिप कंपनी किनको कहते हैं? जिनका शेयर बाजार में लगातार मजबूत प्रदर्शन का रिकॉर्ड करता आ रहा है। ऐसी कंपनियों पर कर्ज का बोझ नहीं अथवा बहुत कम होता है। जो ब्लू चिप कंपनियां होती हैं, जो ब्लू चिप कंपनी हमारी होती है, उसमें कर्ज का बोझ नहीं होता, अगर होता भी है तो वह बहुत कम होता है। प्राय ये कंपनियां पुरानी और लार्ज मार्केट कैप वाली होती है। उदाहरण के लिए भारत में जो रिलायंस इंडस्ट्री है, इसके अलावा Hindustan Unilever, State Bank of India, Tata Consultancy Services आदि, ये जो भी सभी कंपनियां हैं, कौन सी कंपनियां हैं? ब्लू चिप कंपनी है, ठीक है। वैश्विक स्तर पर हम बात करें तो एप्पल हो गया, गूगल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट हो माइक्रोसॉफ्ट हो गया, पेप्सिको हो गया आदि जो है वो सभी ब्लू चिप कंपनियों के उदाहरण हैं। देखिए जो हमारा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव है वह संबंधित है साइंस से। साइंस में भी ये किस पार्ट से संबंधित है? तो भौतिक विज्ञान यानी कि फिजिक्स से संबंधित है। तो आइए देखते हैं हमारा जो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव है क्या कह रहा है। निम्नलिखित में से कांच का कौन सा प्रकार पैराबैंगनी किरणों को काटता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा, जो क्रुक्स कांच है वह पैराबैंगनी किरणों को काटता है। ये देखिए क्रुक्स कांच है वह पैराबैंगनी किरणों को काटता है। यह सीरियम ऑक्साइड, सिलिका आदि से मिलकर बनता है। जो क्रुक्स कांच है हमारा किससे मिलकर बनता है? तो सीरियम ऑक्साइड और सिलिका से मिलकर यह बनता है, ठीक है। और यह पैराबैंगनी किरणों को भी काटता है। पैराबैंगनी किरणें क्या होती हैं जानते हैं इसके बारे में? तो यह जो पैराबैंगनी किरणें एक प्रकार का विद्युत चुंबकीय विकिरण है जिनकी जो वेवलेंथ यानी कि तरंग दैर्ध्य है प्रत्यक्ष प्रकाश से छोटी तथा एक्सरे किरणों से अधिक होती है, ठीक है। जो वेवलेंथ है हमारी पैराबैंगनी किरणों की वह जो डायरेक्ट जो लाइट होता है प्रत्यक्ष प्रकाश से छोटी होंगी उसकी वेवलेंथ और एक्सरे किरणों से बड़ी होती हैं। सामान्यतः जो ओजोन है, ओजोन परत है, वह पृथ्वी पर पैराबैंगनी किरणों से समस्त सजीव जगत की रक्षा करती है। देखिए पृथ्वी के समताप मंडल में आपको ओजोन परत मिल जाएगी, ठीक है। ओजोन परत क्या करती है? इन पैराबैंगनी किरणों से मनुष्य और जीव जंतुओं की रक्षा करती है, ठीक है। इन पैराबैंगनी जो कीड़े हैं जो पृथ्वी की ओर आ रही होती हैं, तो समताप मंडल में स्थित जो ओजोन परत है उन पैराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से रोक देती हैं। अब बात करते हैं कि कांच जो है वह विभिन्न क्षारीय धातुओं के सिलिकेटों का अक्रिस्टलीय मिश्रण होता है। क्रुक्स जो कांच है उसका उपयोग धूप के चश्मों के लेंस के निर्माण में किया जाता है। इसके अलावा क्रुक्स कांच का उपयोग पैराबैंगनी विकिरण से सुरक्षा करने में यूज होता है इसका, ठीक है। इसके अलावा पायरेक्स कांच का उपयोग प्रयोगशाला के उपकरण बनाने में होता है। देखिए यहाँ पे एक नया कांच है जिसका क्या नाम है? पायरेक्स कांच, ठीक है। इसका उपयोग किस में होता है? तो प्रयोगशाला यानी कि लैब में उपकरण बनाने में इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स, विद्युत विभव के संदर्भ में निम्नलिखित में से जो निम्नलिखित जो कथन है उनमें से कौन सा सही है यह देखना है। तो विद्युत विभव के बारे में यहाँ पे कहा गया है, स्टेटमेंट फर्स्ट कहता है विद्युत विभव के बारे में कि यह एक अदिश राशि है। सेकंड स्टेटमेंट कहता है कि यह एक सदिश राशि है। तो नीचे दिए गए कोड से आपको राइट आंसर का चयन करना है, तो ऑप्शन ए is right, क्योंकि जो विद्युत विभव है हमारा वह केवल अदिश राशि है, ना कि सदिश राशि, ठीक है। एकांक धन आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ता है उसे ही विद्युत विभव कहा जाता है। किसे कहते हैं? एकांक धन आवेश को अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़े उसे ही कहते हैं हम विद्युत विभव। विद्युत विभव का जो एस आई मात्रक है वह क्या है? जूल प्रति कूलम। आपको एस आई मात्रक याद रखना है विद्युत विभव का, ठीक है। एग्जाम में कई बार पूछ सकते हैं कि इसका एस आई मात्रक क्या होता है, तो आपको याद रखना है कि विद्युत विभव का एस आई मात्रक क्या है? जूल प्रति कूलम, ठीक है। इसे वोल्ट भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं कि विद्युत विभव एक अदिश राशि है जो कि जोड़ के त्रिभुज नियम का पालन नहीं करती, यानी कि जो विद्युत विभव है वह एक अदिश राशि है और यह जोड़ के त्रिभुज नियम का पालन नहीं करता। ध्यातव्य है कि पृथ्वी एक विशाल चालक है जिसके कारण थोड़ा आवेश देने ले, या लेने पर इसके विभव पर कोई प्रभाव ही नहीं पड़ता, अर्थात पृथ्वी का विभव हमेशा शून्य रहता है। आपको यह भी फैक्ट याद रखना है कि जो पृथ्वी का विभव है वह हमेशा क्या रहता है? शून्य, यानी कि जीरो रहता है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन कहता है कि रिंगलमैन स्केल का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके घनत्व के मापन के लिए होता है? तो ऑब्वियस सी बात है धुएं के मापन के लिए यूज होता है, ठीक है। आइए देखते हैं, option A is right, smoke या धुएं के मापन के लिए इसका यूज यूज किया जाता है। रिंगलमैन स्केल का प्रयोग धुआं यानी कि स्मोक के घनत्व के मापन में किया जाता है। ध्वनि का मापन क्या करें कि ध्वनि का मापन किसके माध्यम से होता है? तो यह डेसिबल में किया जाता है। इसके अलावा बात की जाए जल प्रदूषण की, तो इसको हम बी ओ डी अर्थात बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड की रूप में ज्ञात करते हैं, कि मात्रा के द्वारा ज्ञात किया जा सकता है। जल प्रदूषण को कैसे ज्ञात करते हैं? बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड की मात्रा के द्वारा। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर हमारा अठहत्तर क्या कह रहा है ये देखते हैं। वायुमंडल में प्रकाश के प्रसार का क्या कारण है? तो ऑब्वियस सी बात है धूल कण इसके लिए जिम्मेदार है। ऑब्वियस ऑप्शन बी यहाँ पे राइट हो जाएगा कि डस्ट पार्टिकल ही वायुमंडल में प्रकाश के प्रसार का कारण है। जब प्रकाश किसी ऐसे माध्यम से गुजरता है जिसमें धूल कण या अन्य पदार्थों के अत्यंत सूक्ष्म कण होते हैं तो इन्हीं कणों के द्वारा प्रकाश वायुमंडल में प्रसारित होती है। ठीक है, कुछ दिशा में या तो ज्यादा हो जाता है तथा कुछ दिशा में यह कम प्रसारित होता है, लेकिन प्रसारित अवश्य होता है। किनके कारण? तो धूल कण एवं अन्य पदार्थों के कारण। ठीक है, इसी घटना को प्रकाश का प्रकीर्णन या प्रकाश का प्रसार कहते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर उन्यासी, निम्नलिखित में से कौन सा अन्य तीनों की तुलना में ज्यादा सूर्य की रोशनी को परावर्तित करता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ठीक है, land covered with fresh snow, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ताजा बर्फ से ढकी भूमि है उसका अल्बिडो सर्वाधिक होता है, वह सूर्य की ज्यादा रोशनी को परावर्तित करेगा। ठीक है, ये देखिए सूर्य की जो रोशनी है जो सबसे ज्यादा परावर्तित करती है वह ताजा बर्फ से ढकी भूमि करती है। ठीक है, सूर्य की जो रोशनी का हिम सत्तर से नब्बे परसेंट, अब देख रहे हैं सूर्य की रोशनी का जो बर्फ है, बर्फ जो है सूर्य की रोशनी का सत्तर से नब्बे परसेंट परावर्तित कर देती है। मरुस्थल की हम बात करें तो साठ से सत्तर परसेंट यह परावर्तित कर देती है सूर्य की रोशनी की रोशनी को। घास की बात करें तो यह सिर्फ चौदह से लेकर सैंतीस परसेंट ही परावर्तित करते हैं। वहीं कोणधारी वन की बात करें तो यह केवल दस परसेंट भाग को ही परावर्तित करते हैं। ठीक है, आपको यह क्रम याद रखना है। ठीक है, सबसे ज्यादा जो परावर्तित करता है सूर्य की रोशनी को तो हिम करता है, यानी कि बर्फ। फर्स्ट नंबर पे बर्फ है, सेकंड नंबर पे आपको याद रखना है कि मरुस्थल परावर्तित करती है सूरज के रोशनी को। ठीक है, जब सूरज की रोशनी किसी वस्तु पर पड़ती है तो कुछ प्रकाश परावर्तित हो जाता है और कुछ उसी वस्तु द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। प्रकाश को परावर्तित करने की घटना एल्बिडो कहलाती है। जैसे मैंने आपको बताया कि बर्फ का एल्बिडो सर्वाधिक होता है, लेकिन आपको यह बात भी याद रखनी है कुछ वस्तु द्वारा उसका जो प्रकाश का अवशोषण होता है, लाइक हमें कोई वस्तु ग्रीन दिखती है तो ग्रीन दिखने का तात्पर्य क्या होता है कि आपको पता ही होगा कि जो प्रकाश में सेवन कलर होते हैं, ठीक है, सेवन कलर होंगे, ठीक है, उनमें से ग्रीन अगर हमें कोई पदार्थ दिख रहा है तो इसका तात्पर्य है कि उस वस्तु ने सिर्फ ग्रीन प्रकाश को ही अवशोषित किया है और बाकी जो सिक्स कलर है उनको क्या किया है, परावर्तित किया है। ठीक है, उसका परावर्तन कर दिया है, परावर्तित कर दिया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन करो। क्वेश्चन नंबर अस्सी जो कि हमारा केमिस्ट्री से संबंधित है, यानी कि रसायन विज्ञान से संबंधित है। आइए देखते हैं क्या कह रहा है कि रक्त में शर्करा यानी कि ग्लूकोज का स्तर सामान्यतः प्रदर्शित किया जाता है किसके द्वारा? Option B is right, milligram per decilitre में यह अभिव्यक्त किया जाता है। रक्त में शर्करा का स्तर सामान्यतः मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर के रूप में प्रदर्शित किया जाता है। सामान्यतः स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में ग्लूकोज की मात्रा कितनी होती है? तो अस्सी से लेकर सौ मिलीग्राम डेसीलीटर के मध्य होती है।
क्वेश्चन नंबर जो हमारा इक्यासी है, आइए देखते हैं क्या कह रहा है। इक्यासी क्वेश्चन जो कह रहा है वह कहता है कि निम्न में से कौन सा एल पी जी का मुख्य अवयव है, यानी कि मुख्य तत्व है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, ब्यूटेन एल पी जी का मुख्य तत्व है या अवयव है। एल पी जी के मुख्य अवयव में ब्यूटेन और प्रोपेन जैसी गैसें शामिल होती है। एल पी जी का जो पूरे नाम की बात करें तो इसका पूरा नाम है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस है। इसमें दुर्गंध के लिए इथाइल मरकैप्टन को मिलाया जाता है। आपको यह फैक्ट भी याद रखना है कि एल पी जी में दुर्गंध के लिए क्या मिलाया जाता है, तो इथाइल मरकैप्टन, ठीक है। और मुख्य अवयव क्या है, तो ब्यूटेन और प्रोपेन गैसें हैं, ठीक है। अब इथाइल मरकैप्टन को क्यों मिलाया जाता है? यह इसलिए मिलाया जाता है ताकि रिसाव का पता लगाया जा सके। इसका उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर बयासी हमारा कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा यहाँ पे सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है, ठीक है, और उसमें से हमें बताना है कि यहाँ पे कौन सा सुमेलित नहीं है। तो ऑप्शन सी is right. दूध का जो खट्टा होना है वह नाइट्रिक एसिड के कारण नहीं होता, अपितु यह होता है लैक्टिक एसिड के कारण। किसके कारण? तो लैक्टिक लैक्टिक जो एसिड है उसके कारण दूध खट्टा होता है। इसके अलावा हम बात करें अन्य की, तो सिरका में जो उपस्थित अम्ल होता है वह कहलाता है एसिटिक एसिड। हड्डियों में जो उपस्थित यौगिक होता है वह कैल्शियम फॉस्फेट कहलाता है और अमाशय रस में उपस्थित अम्ल कहलाता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठीक है। अमाशय का मतलब जो पेट में होता है ना, गैस्ट्रिक जूस जो होता है उसमें एच सी एल मिला होता है, यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ठीक है। दूध के खट्टा होने का कारण लैक्टिक एसिड होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया पहले, ठीक है। सिरका में उपस्थित अम्ल जो होता है वह एसिटिक एसिड होता है, ठीक है। हड्डियों में उपस्थित यौगिक कैल्शियम फॉस्फेट, अमाशय रस में उपस्थित जो अम्ल है वह कहलाता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरासी, खीरे को काटकर यदि नमक डाला जाता है तो निम्न में से किसके कारण पानी निकलता है? तो option C is right, osmosis क्रिया के द्वारा यानी कि परासरण क्रिया के द्वारा पानी निकलता है यदि जब खीरे में नमक मिलाया जाता है। तो खीरे से काट कर यदि खीरे को काट कर यदि नमक डालते हैं तो परासरण के कारण पानी निकलता है। दो भिन्न सांद्रताओं के विलयन एक अर्ध पारगम्य झिल्ली से अलग किए गए हों तो विलायक के अणु झिल्ली पार कर कम सांद्रता वाले विलयन से अधिक सांद्रता वाले विलयन की ओर गति करता है। यह एक स्वतः स्फूर्त भौतिक क्रिया है जिसका कारण अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा अलग किए गए विलयनों में सांद्रताओं की विभिन्नता के कारण उत्पन्न परासरण दाब होता है, ठीक है। आपको यह याद रखना कि खीरे को काट के यदि नमक डालते हैं तो वह पानी जो पानी निकलता है उसमें, तो वह परासरण की क्रिया यानी कि ऑस्मोसिस की क्रिया के द्वारा यह निकलता है। पढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर जो हमारा चौरासी है वह कहता है कि शीत प्रकोष्ठ में फल भंडारण दीर्घ भंडारण जीवन देता है, क्योंकि ऑप्शन सी is right, क्योंकि rate of respiration is decrease हो जाता है, यानी कि श्वसन दर का ह्रास होता है उन फलों का, ठीक है।
शीत प्रकोष्ठ यानी कि कोल्ड चैम्बर में फलों तथा अन्य खाद्य पदार्थों के श्वसन दर में कमी हो जाने के कारण, ठीक है, इनका अधिक समय तक भंडारण संभव हो पाता है। ठीक है, कोई वस्तु जब रखी जाती है शीत प्रकोष्ठ में तो उनकी, जैसे कि कोई भी लाइक फल हो गया या अन्य खाद्य पदार्थ है, तो उनके जो सांस लेने की दर है ना वह कम हो जाती है। जैसे जैसे वो सांस लेने की दर कम होती है तो उनका जो जीवन काल है वैसे वैसे बढ़ता जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर पचासी कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस कण पर शून्य आवेश होता है? तो option B is right, neutrino कण पर शून्य आवेश मिल जाएगा, जीरो चार्ज मिलता है न्यूट्रिनो में। न्यूट्रोनो जो हमारा न्यूट्रिनो है वह एक शून्य आवेशित कण है। इसकी खोज किसने की? तो पाउली द्वारा इसकी खोज की गई। जबकि इलेक्ट्रॉन जो है वह ऋणावेशित होता है, यानी कि नेगेटिव चार्ज होता है। ठीक है, नेगेटिव चार्ज हमारा इलेक्ट्रॉन होता है तथा प्रोटॉन जो है वह पॉजिटिव चार्ज होता है, यानी कि धनावेशित कण है। इलेक्ट्रॉन जो है वह प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन स्थायी मूल कण है, मतलब जो इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, वो तीनों एक स्थायी मूल कण कण है। ठीक है, इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण पॉजिट्रॉन अथवा एंटी इलेक्ट्रॉन होता है। ठीक है, आपको यह भी याद रखना है कि इलेक्ट्रॉन का जो प्रतिकण है वह होता है पॉजिट्रॉन या एंटी इलेक्ट्रॉन। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर छियासी, नाइट्रोजन एक आवश्यक अवयव नहीं है। ठीक है, नाइट्रोजन जो है वह एक आवश्यक अवयव नहीं है किसका? तो option D is right, carbohydrate में नाइट्रोजन का होना जरूरी नहीं रहता। ठीक है, इसके अलावा क्लोरोफिल की बात करें, आर एन ए की बात करें, डी एन ए की बात करें, इन तीनों में आपको नाइट्रोजन देखने को मिल जाएगा। कार्बोहाइड्रेट्स कार्बन व हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन से मिलकर बनते हैं। ठीक है, ये देखिए कार्बोहाइड्रेट्स कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, तीन चीजों से मिलकर कार्बोहाइड्रेट्स का निर्माण होता है। ठीक है, इसमें नाइट्रोजन उपस्थित नहीं रहता। जबकि क्लोरोफिल जो है या आर एन ए या डी एन ए, इसमें नाइट्रोजन एक आवश्यक अवयव के रूप में पाया जाता है। कार्बोहाइड्रेट में विटामिन, प्रोटीन, जल, खनिज लवण आदि प्रमुख पोषक पदार्थ होते हैं। इस प्रकार जो कार्बोहाइड्रेट है उसमें नाइट्रोजन की उपस्थिति नहीं होती। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वह है सत्तासी। वह कहता है कि रेडियोधर्मिता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा यहाँ पे सही है। स्टेटमेंट फर्स्ट कहता है कि रेडियोधर्मिता एक नाभिकीय गुण है। ऑप्शन ए is right, जो हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट है वह सही हो जाएगा। सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है कि नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर हाइड्रोजन बम का निर्माण होता है, तो सेकंड स्टेटमेंट गलत है। ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे रॉन्ग हो जाएगी, क्योंकि हाइड्रोजन बम है उसका निर्माण जानते हो किस मेथड से होता है? वह होता है नाभिकीय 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 जो संलयन का जो प्रोसेस है ना दोस्तों, एक सेकंड, नाभिकीय संलयन का जो प्रोसेस है उसके द्वारा हमारा हाइड्रोजन बम का निर्माण होता है। बात करें नाभिकीय विखंडन से, तो नाभिकीय विखंडन से परमाणु बम का निर्माण होता है, यानी कि न्यूक्लियर बम जो है उसका निर्माण होता है।
I hope आपको समझ आ गया होगा। आइए एक्सप्लेनेशन भी देख लेते हैं एक बार। देखिए यहाँ पे जो राइट आंसर होगा स्टेटमेंट फर्स्ट होगा, क्योंकि एक ही स्टेटमेंट सही है। प्रकृति में पाए जाने वाले वे तत्व जो स्वतः विखंडित होकर कुछ अदृश्य किरणों का उत्सर्जन करते हैं वह कहलाते हैं रेडियो सक्रिय तत्व। ठीक है, यह घटना रेडियो सक्रियता या रेडियो धर्मिता कहलाती है। किसी रेडियो सक्रियता तत्व के किसी रेडियो सक्रिय तत्व के नाभिक में होने वाले परिवर्तन के दौरान नाभिक के द्रव्यमान में होने वाली क्षति का ऊर्जा में परिवर्तन के परिणाम स्वरूप प्राप्त ऊर्जा नाभिकीय ऊर्जा कहलाती है। ठीक है, जब किसी रेडियो सक्रिय तत्व के नाभिक में यानी कि न्यूक्लियस में होने वाले जो परिवर्तन है उन परिवर्तनों के दौरान नाभिक के जो मास यानी कि द्रव्यमान में होने वाली जो क्षति का ऊर्जा के रूप में जो परिवर्तन होता है उसी के परिणाम स्वरूप जो ऊर्जा हमें प्राप्त होती है वह क्या कहलाती है, नाभिकीय ऊर्जा कहलाती है। हाइड्रोजन बम की बात करें जिसकी संहारक क्षमता परमाणु बम से भी कई गुना हो ज़्यादा होती है। ठीक है, हाइड्रोजन बम है वह परमाणु बम से भी ज़्यादा खतरनाक होता है, उसकी संहारक क्षमता बहुत अधिक होती है परमाणु बम की तुलना में। ठीक है, इसका जो निर्माण है वह होता है नाभिकीय संलयन सिद्धांत पर, नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर हाइड्रोजन। दोस्तों यहाँ पे जो ये इन्फॉर्मेशन है रॉन्ग है, हाइड्रोजन बम नहीं बनता, परमाणु बम बनता है। ठीक है, न्यूक्लियर बम बनाया जाता है नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर, जैसा कि मैंने आपको बताया। ठीक है, ये प्रिंटिंग मिस्टेक हो सकती है यहाँ पे। बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर अठासी जो कि वनस्पति विज्ञान से संबंधित है। लौंग निम्नलिखित में से किसका निरूपण है? तो यहाँ पे जो ऑप्शन सी होगा वह राइट होगा, क्योंकि यह लौंग जो होती है फूल कली है। लौंग जो है फूल कली का निरूपण है। लौंग मेटेसी कुल से संबंधित है। ठीक है, मेटेसी कुल के यह यूजिनिया कैरियोफाइलेटा नामक मध्यम कद वाले सदाबहार वृक्ष की सूखी हुई पुष्प कलिका है। क्या है दोस्तों, यह सूखी हुई पुष्प कलिका है किसकी? तो यूजिनिया कैरियोफाइलेटा नामक मध्यम कद वाले सदाबहार वृक्ष की। लौंग एक प्रकार का मसाला है, इसे औषधि के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर नवासी इस निम्नलिखित में से किस कुल के पौधे से टापा कपड़ा बनाया जाता है? तो option B is right, Moraceae. Moraceae जो कुल है उसके पौधे से हम टापा कपड़ा बनाते हैं। मोरेसी कुल के पौधे से टापा कपड़ा बनाया जाता है तथा टापा कपड़ा जो है विशेषतः पेड़ों की छाल से बनाया जाता है। इसके लिए सहतूत या अंजीर के पौधों का यूज किया जाता है। ये मोरेसी जो कुल है, ठीक है, जो सहतूत और अंजीर है वह मोरेसी जो कुल से ही संबंधित पौधे हैं। टापा कपड़ा मुख्यतः टोंगा, सामोआ और फिजी आदि देशों में बनाए जाते हैं, यानी कि भारत में है मुख्यतः नहीं बनाए जा रहे हैं। कहाँ बनाए जा रहे हैं? टोंगा, सामोआ और फिजी जैसे देशों में। इसको विभिन्न देशों में अलग अलग नाम से जाना जाता है, जैसे हवाई द्वीप में कापा और फिजी में इसे ऊहा कहते हैं। बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर नाइन्टी is निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? आपको नहीं वाला बताना है। Option A is right, vitamin A का जो संबंध है वह संतरे से नहीं है। इसके अलावा बात करें विटामिन सी किसमें होता है? नींबू में पाया जाता है। विटामिन डी मिलता है हमें कॉड मछली का तेल से। ठीक है, विटामिन बी सिक्स की बात की जाए तो यह हमें धान के चोकर से प्राप्त होता है।
विटामिन ए जो है उसका रासायनिक नाम क्या है? तो रेटिनॉल है इसका रासायनिक नाम। इसकी खोज मैककुलम द्वारा की गई थी, ठीक है। इसका स्रोत जो है वह गाजर, दूध, अंडा, पनीर, मछलीकृत तेल आदि है। इसकी कमी से जो होने वाला प्रमुख रोग है वह रतौंधी है, जीरोपैथल्मिया है, संक्रमण का खतरा आदि जो विटामिन ए की कमी से होने वाले प्रमुख रोग है। विटामिन सी की हम बात करें, ठीक है, इसका रासायनिक नाम क्या है? तो एस्कॉर्बिक एसिड है। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। इसकी कमी से हमें स्कर्वी, मसूड़े का फूलना आदि रोग हो जाते हैं। वहीं विटामिन सी हमें प्राप्त कहाँ से होता है? तो यह नींबू, संतरा, टमाटर, नारंगी, खट्टे पदार्थ आदि से मिलता है, ठीक है। जो भी हमारे खट्टे फल हैं या खट्टे पदार्थ हैं उनसे हमें विटामिन सी की आपूर्ति होती है। अब बात करें हम विटामिन डी की, ठीक है। विटामिन डी का जो है रासायनिक नाम क्या है? तो कैल्सीफेरोल है, ठीक है। इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? तो रिकेटस नामक रोग हो जाता है विटामिन डी की कमी से। अब विटामिन बी सिक्स की हम बात करें तो इसका जो रासायनिक नाम है वह है पायरिडॉक्सिन, ठीक है। इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? तो एनीमिया रोग होता है बी सिक्स की कमी से, और त्वचा रोग हो जाते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे कह रहा है कि बाटुलिज्म है, क्या है बाटुलिज्म? तो ऑप्शन बी is right, भोज्य पदार्थ से होने वाला एक विषैलापन है। बाटुलिज्म को विषाक्तता के रूप में जाना जाता है, ठीक है। यह एक दुर्लभ और गंभीर बीमारी है जो कि एक जीवाणु जिसका क्या नाम है, क्लोस्ट्रोडियम बाटुलिज्म संक्रमण के कारण होता है। यह तीन अलग अलग रूपों में भी हो सकता है, जिनके नाम क्या है, खाद्यजनक बाटुलिज्म, घाव बाटुलिज्म और शिशु बाटुलिज्म। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर हमारा जो बानवे है वह कह रहा है कि नीचे दो कथन दिए गए हैं, जिसमें से एक को अभिकथन कहा गया, दूसरे को कारण कहा गया। अभिकथन में कहा गया है कि मानव शरीर अपने लिए आवश्यक सभी विटामिनों का संश्लेषण कर लेता है। कारण में कहा गया है कि शरीर के उचित विकास के लिए विटामिन अनिवार्य होता है। तो यहाँ पे जो अभिकथन है वह गलत हो जाएगा, कारण सही होगा। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होना चाहिए, क्योंकि इनमें से तो कोई है नहीं। आइए देखते हैं ऑप्शन डी है या नहीं। ये देखिए option D is right. Vitamin जो है वह कार्बनिक यौगिक होते हैं जो कि मनुष्य की सामान्य वृद्धि एवं उपापचयी क्रियाओं के लिए जरूरी होते हैं। विटामिन इन क्रियाओं में उत्प्रेरक की तरह कार्य करते हैं। किस तरह कार्य करते हैं? तो उत्प्रेरक की तरह कार्य करते हैं विटामिन मानव के शरीर में, तथा इन्हें नियंत्रित भी करते हैं। इन्हें अक्सर सहायक आहार के रूप में जाना जाता है तथा मानव शरीर अपने लिए आवश्यक सभी विटामिनों का संश्लेषण नहीं करता, ठीक है। विटामिन के और डी को छोड़कर जो मानव शरीर है सिर्फ विटामिन के एवं विटामिन डी का ही संश्लेषण अपने शरीर में करता है। इसके अलावा जो सभी विटामिन है वह मानव शरीर या मानव बाहर के खाद्य पदार्थों से लेता है, बाहर से वह प्राप्त करता है, ना कि उसका शरीर स्वयं उसका निर्माण करता है। शरीर केवल विटामिन के और विटामिन डी का ही निर्माण करता है, इस चीज को आप याद रखिएगा। शरीर के उचित विकास के लिए विटामिन बहुत ही अनिवार्य होते हैं। क्वेश्चन नंबर तिरानवे, सामान्य दृष्टि के लिए निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन आवश्यक होता है? तो option D is right, retinol जो है वह आवश्यक होता है। ये देखिए सामान्य दृष्टि के लिए रेटिनॉल यानी कि विटामिन ए आवश्यक होता है। इसकी कमी से कार्निया व त्वचा कोशिकाओं का शल्की भवन, रतौंधी, वृद्धि अवरुद्ध होना और कैरोटोमेसिया कैरेटो नाम थोड़ा अजीब है दोस्तों, तो यहाँ क्या दे रखा है, कैरेटोमेसिया, ठीक है, आदि परेशानियां संभव होती हैं। तो विटामिन ए की कमी से कौन कौन सी बीमारी हो सकती है? तो कार्निया प्रभावित होता है, त्वचा की कोशिकाओं का शल्की भवन हो सकता है, रतौंधी हो सकती है, वृद्धि भी आपकी रुक सकती है और कैरेटोमेसिया आदि भी हो सकता है। तो आपको याद यह याद रखना चाहिए कि रेटिनॉल यानी कि विटामिन ए की कमी से कौन कौन सी कमी होती है। तो दोस्तों फल फ्रूट खाते रहिए, ठीक है, ताकि किसी भी प्रकार की विटामिन की कमी आपके शरीर में होना, क्योंकि आप देख ही रहे हैं इनके कितने भयानक प्रभाव हो सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए खूब खाइए, अच्छे से पढ़िए और एग्जाम मस्त दीजिए। और एक चीज़ मैं आपको आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि यहाँ देखिए विटामिन से कितने ज़्यादा क्वेश्चन आ रखे हैं, तो आपको इसी ट्रेंड को पहचानना है कि कहाँ से क्वेश्चन पुट रहे हैं पुट हो रहे हैं एग्जाम में, कहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आखिर पूछा जा रहा है। तो आप उन्हीं टॉपिक पे ज़्यादा फोकस रखिएगा जहाँ पर जहाँ से एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं कि दूध, मक्खन, अंडा, यकृत, मछली का तेल, पालक आदि से हमें विटामिन प्राप्त ए होता है, विटामिन ए प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर जो हमारा चौरानवे है वह कह रहा है कि फेफड़ों में गैसीय विनिमय का स्थल कौन सा है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। जो एल्वियोलाई है वह फेफड़ों में गैसीय विनिमय का स्थल होता है, यानी कि वहां से गैसें एक्सचेंज होती हैं। फेफड़ों में गैसीय विनिमय का स्थल एल्वियोलाई या वायु कोष्ठिका है, ठीक है। एल्वियोलाई को ही हम वायु कोष्ठिका भी कहते हैं। वायु कोष्ठिका को श्वसन तंत्र की संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई कहा जाता है। जब मनुष्य नाक के द्वारा सांस लेता है तो हवा गले में ट्रेकिया नामक अंग में जाती है, जिसको विंड पाइप भी कहा जाता है। आगे जाकर ट्रेकिया कई भागों में विभाजित हो जाता है, जिसको बायो ब्रोंकियल ट्यूब कहते हैं। क्या कहते हैं जिसको? ब्रोंकियल ट्यूब, ठीक है। ट्रेकिया जो है कई भागों में आगे चलकर डिवाइड होता है, जिसको हम ब्रोंकियल ट्यूब कहते हैं। ब्रोंकियल के अंदर हवा की एक थैली मौजूद होती है जिसे हम अल्वियोलाई कहते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर जो हमारा पचानवे है वह कह रहा है कि रक्त में निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। तो option B is right, methemoglobin द्वारा, यानी कि मेथेमोग्लोबिन द्वारा हमें क्या होता है, ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। ब्लू बेबी सिंड्रोम बच्चों में ही ज़्यादातर पाया जाता है, ठीक है। आइए जानते हैं कैसे होता है, क्या रीजन रहा है इसका होने का, तो क्या प्रोसेस है इस बीमारी के होने का। तो रक्त में मेथोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। अब मेथोग्लोबिन कैसे बनता है तो आइए देखते हैं। हीमोग्लोबिन मेथोग्लोबिन में बदलकर शरीर में ऑक्सीजन सप्लाई को कम कर देता है। इससे शरीर में सायोनोसिस, सायनोसिस से क्या तात्पर्य है कि त्वचा का नीला पड़ना की समस्या पैदा हो जाती है। यह वयस्कों की तुलना में शिशुओं को अधिक प्रभावित करती है। ऑक्सीजन का स्तर अत्यधिक कम होने पर पीड़ित व्यक्ति कोमा में भी चला जा सकता है और सुधार ना होने पर मृत्यु भी संभव है। इस चीज़ का भी आप याद रखिएगा। पानी और सब्जियों पानी और सब्जियों के माध्यम से अधिक मात्रा में नाइट्रेट लेने पर भी मेटा हेमोग्लोबिन की समस्या उत्पन्न हो सकती है। अधिक समय से रखे हुए पानी में भी नाइट्रेट की नाइट्रेट की अधिकता हो सकती है, तो ऐसे पानी के सेवन से बचना चाहिए, यानी कि स्वच्छ पानी पीजिए दोस्तों। पानी में यदि नाइट्रेट की मात्रा बढ़ेगी तो आपको मेथोग्लोबिन की समस्या हो सकती है। मेथोग्लोबिन मीन्स ऑक्सीजन की जो क्या बोलते हैं रक्त की जो ऑक्सीजन वहन करने की क्षमता है वह कम हो जाएगी। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट की ओर। क्वेश्चन नंबर छियानवे कह रहा है राइबोफ्लेविन की कमी से निम्न में से कौन सा रोग होता है? तो option D is right, cheilosis नामक रोग हो जाता है राइबोफ्लेविन की कमी से। दोस्तों ये देखिए, ये क्वेश्चन भी विटामिन से ही संबंधित है। ठीक है, देख रहे हैं विटामिन से यहाँ पे कितने ज़्यादा क्वेश्चन पूछे हुए हैं। चेलोसिस जो बीमारी है वह विटामिन बी टू के कारण होती है। बी टू को ही बी टू का ही साइंटिफिक नाम क्या है? राइबोफ्लेविन। ठीक है, इस विटामिन की कमी से होने वाले अन्य रोगों में शामिल है त्वचा का फटना, आंखों का लाल होना, जिह्वा का फटना। विटामिन जो है वह जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं जो शरीर की उपापचयों यानी कि मेटाबॉलिज्म में उत्प्रेरकों की क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं तथा इन्हें सहायक आहार के रूप में भी यूज किया जाता है। अब बात करें हम बेरी बेरी रोग की, तो बेरी बेरी जो रोग होता है वह विटामिन बी वन की कमी से होता है। विटामिन बी वन को ही हम थायमिन के नाम से भी जानते हैं। वहीं स्कर्वी रोग की बात करें तो यह विटामिन सी की कमी से होता है और विटामिन सी को ही हम एस्कॉर्बिक एसिड के नाम से जानते हैं। पेलाग्रा रोग की बात करें तो यह विटामिन थ्री की कमी से होता है और विटामिन थ्री को ही हम नियासिन या निको निकोटिनामाइड के नाम से भी जानते हैं। ज़्यादातर नियासिन पूछा जाता है तो आपको ये दोनों नाम याद रखना है कि निक्टो निकोटिनामाइड या नियासिन की कमी से होने वाला जो रोग है कोई कौन सा है? पेलाग्रा रोग है, पेलाग्रा रोग। ठीक है, विटामिन बी थ्री की कमी से। क्वेश्चन नंबर जो सत्तानवे है, देखिए कुछ नाम इतने अजीब होते हैं कि मैं भी प्रोनाउंसिएशन नहीं कर पाता हूँ, तो उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। ठीक है, तो आप लोग इन नामों को अच्छे से याद रखिएगा। ठीक है, नहीं भी याद होते तो बस एक दिमाग में मोटा मोटा खाका बना के रखिए कि हाँ इसका इससे संबंध था, बस इतने से ही आपका काम हो जाए, क्योंकि आपको वहाँ जाकर प्रीलिम्स के एग्जाम में टिकी करना है। बस आपके अवचेतन मन को याद आना चाहिए कि हाँ ये क्वेश्चन मैंने पढ़ा था, यह इससे संबंधित है, बस इतना ही गेम होता है प्रीलिम में प्रीलिम में। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग मच्छर वाहित नहीं है? तो यहाँ पे ऑप्शन सी is right हो जाएगा, क्योंकि निद्रा रोग जो है वह मच्छर वाहित ना होकर मक्खी वाहित है। मक्खी इसका वाहक होती है। कौन सी मक्खी? तो सीसी मक्खी होती है। ठीक है, इसके अलावा बात करें हम डेंगू ज्वर की या फाइलेरियासिस की या मलेरिया की, तो तीनों के वाहक जो होते हैं वह मच्छर होते हैं। ये देखिए निद्रा रोग जो है यानी कि स्लीपिंग सिकनेस, यह रोग ट्रिपनोसोमा नामक प्रोटोजोआ के कारण होता है। यानी कि निद्रा रोग का कारण क्या है? प्रोटोजोआ है। ठीक है, यह एक परजीवी है जो सीसी मक्खियों के शरीर में आश्रय लेता है तथा इन मक्खियों के काटने से रोगाणु शरीर में प्रवेश कर जाते हैं, जिससे लसिका ग्रंथियां बढ़ जाती हैं और शारीरिक तथा मानसिक निष्क्रियता उत्पन्न हो जाती है। इसके अलावा डेंगू ज्वर है, फाइलेरियासिस है, मलेरिया है, इसके वाहक कौन है? तो मच्छर है। क्वेश्चन नंबर जो हमारा अट्ठानवे है वह संबंधित है पर्यावरण एंड पारिस्थितिकी से। ठीक है, इसमें कहा गया है कि कार्बन क्रेडिट की अवधारणा कहाँ से उत्पन्न हुई, कब उत्पन्न हुई और किससे उत्पन्न हुई? तो ऑप्शन बी is right, जो क्योटो प्रोटोकॉल था वहां से हमारी कार्बन क्रेडिट की अवधारणा उत्पन्न होती है।
कार्बन क्रेडिट क्या है ये जान लेते हैं। तो कार्बन क्रेडिट की अवधारणा का विकास क्योटो प्रोटोकॉल के अंतर्गत हुआ है। ये एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उत्सर्जन की नियंत्रण योजना है। कार्बन क्रेडिट एक व्यापार योग्य प्रमाण पत्र होता है, ठीक है, जो एक धारक को एक टन कार्बन डाइऑक्साइड या कार्बन डाइऑक्साइड के वैश्विक तापन क्षमता के बराबर अन्य हरित गृह यानी कि ग्रीन हाउसेज जो गैसेज हैं जिनकी मात्रा एक टन सी ओ टू के बराबर हो उसके उत्सर्जन का अधिकार देता है, ठीक है। क्योटो प्रोटोकॉल के आर्टिकल यानी कि अनुच्छेद एक सौ बारह में वर्णित स्वच्छ विकास तंत्र यानी कि क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म के अंतर्गत उत्सर्जन कटौती या उत्सर्जन नियंत्रण हेतु प्रतिबद्ध कोई विकसित देश या उनकी कंपनियां अन्य विकासशील देशों में उत्सर्जन कटौती वाले प्रोजेक्ट में निवेश कर कार्बन क्रेडिट को प्राप्त कर सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे इज सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है तथा सूचियों के नीचे दिए गए कोड से राइट आंसर का चयन करना है। सूची वन में बायोस्फीयर रिजर्व है यानी कि जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है और सूची सेकंड में उनकी लोकेशन का वर्णन दिया हुआ है। तो यहाँ पे सिमली सिमलीपाल जो बायोस्फीयर रिजर्व है वह कहाँ है? तो यह ओडिशा में अवस्थित है। पंचमढ़ी की हम बात करें तो यह एम पी में अवस्थित है। नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व उत्तराखंड में है और नोकरेक जो बायोस्फीयर रिजर्व है मेघालय में अवस्थित है। यही एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दिया हुआ है। हमारा राइट आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा, ठीक है। एक्सप्लेनेशन हमने पहले ही आपको बता दिया कि कौन सा जो बायोस्फीयर रिजर्व है कहाँ है, तो एक्सप्लेनेशन करने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड जो कह रहा है वह कहता है कि नीचे दो अभिकथन कथन दिए हैं जिसमें एक को अभिकथन कहा गया, दूसरे को कारण कहा गया। अभिकथन कहता है कि पारिस्थितिकीय तंत्र के विविध अवयव आपस में एक दूसरे पर निर्भर नहीं। यह स्टेटमेंट अपने आप में गलत है, ठीक है। कारण में कहा गया कि मानव क्रियाओं से वातावरण प्रभावित होता है। सेकंड स्टेटमेंट सही है, इनकी कारण सही है, अभिकथन गलत है। तो इस प्रकार जो हमारा राइट आंसर होगा डी, ऑप्शन डी हो जाएगा कि ए गलत है, आर सत्य है। पारिस्थितिकी तंत्र भौतिक तंत्र का एक ऐसा विशिष्ट प्रकार है जो जैविक एवं अजैविक घटकों के अंतर संबंध से निर्मित होता है। पारिस्थितिकी तंत्र के विविध अवयव आपस में एक दूसरे पर निर्भर हैं तथा मानव क्रियाओं से वातावरण भी प्रभावित होता है। इस प्रकार हमारा अभिकथन गलत हो जाएगा और कारण सही हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर हमने U P P C S U P P C S दो हज़ार इक्कीस के प्रीवियस ईयर के सौ क्वेश्चनों को डिटेल से कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। सत्तर से लेकर सौ क्वेश्चन, इकहत्तर से लेकर सौ क्वेश्चन हमने इस वीडियो में किए हुए हैं। इसके अलावा आपको एक से लेकर सत्तर क्वेश्चन पुराने वीडियोस में मिल जाएंगे जो आपको हमारे चैनल में प्राप्त हो जाएंगे, ठीक है। यदि आपने उन्हें नहीं देखा तो एक बार जाके उन्हें जरूर देखिएगा। अब आने वाला जो वीडियो U P P C S दो हज़ार इक्कीस से संबंधित होगा वह U P P C S दो हज़ार इक्कीस से संबंधित लास्ट वीडियो होगा, ठीक है। उसमें हम U P P C S दो हज़ार इक्कीस के क्वेश्चन पेपर को ख़त्म कर डालेंगे, ठीक है। उसके बाद जो वीडियो आएगा वह U P P C S दो हज़ार बीस के क्वेश्चन पेपर से संबंधित होगा। इसके अलावा दोस्तों यदि आपको हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है, आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अपने दोस्तों के साथ भी इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।